हाई प्रेंट्स वेलकम एब्रीवन आज का वीडियो में हम लोग देखने बाले हैं क्यासे हम अपना कम्पणी बिज्नस या फार्म के लिए कैसे आप आपना लोगो डिजाइन कर सकते हैं तो अपना लोगो डिजाइन करने के लिए नीचे description में दिये गूए लिंक पे क्लिक के जिए आगे आपका टैब कुल जाएगा यहाँ पे the hot logo maker bulka site में यहाँ पे हम अपना logo डिजाइन करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग कि पहले एक logo यहाँ पर पड़ा हुआ है तो अभी हम लोग अपना logo के लिए नया वाला new tab है उपर में इस पर क्लिक करते हैं जो देन क्लिक येस तो आपका यह clean होगी तो अभी हम अपना logo का symbol के लिए add symbol के क्लिक करेंगे जैसे ही आप add symbol में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका categories लिख के आएंगे तो आपका जो भी related field है business है उसके according अब अपना symbol select कर सकते हैं तो हम लोग example के लिए अभी यहाँ पर engineering construction का option select करते हैं तो जैसे ही तो यहाँ पर काफी सारा symbols आ गया है तो इसमें से हम लोग select करेंगे आप लोग यहाँ से कुछ भी ले सकते हैं आपको जो पसंद है मैं यहाँ पर इसको select करता हूं इसको drag करके में page के बीच में लाता हूं इसको आप यहाँ पर इसको size बड़ा चोड़ा कर सकते हैं अभी आपको अपना company का trademark करते हैं उसके लिए आप जाएंगे add text पर यहाँ पर add text क्लिक करेंगे तो यह तो यह आप आप आजाए रहा है इसको यहाँ पर प्लेस करते हैं यहाँ पर अपना company का नाम लिख सकते हैं तो यहाँ पर हम लिखते हैं अभी आप इसका font change करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर काफी सारा आजाएगा तो इसमें से आप एक स्रेट कर सकते हैं यहाँ पर हम लोग इसको स्रेट करते हैं कि इसका आप साइज जिस कर सकते हैं यह आपका टेड मारत आगे अभी आपको अगर इसमाव पर अपना tagline एड करना है तो यहाँ पर आप इसको डूप्लिकेट कीजिए कि डूप्लिक कीजिए कि स्लेट कीजिए देन वहाँ पर आपका जो भी टैग लाइन है आप उसको टेक्स कर सकता है आपर मैं टाइप करता हूं पर्स्ट देन मैं इसको सिलेट करके इसका फॉर्ट मैं चिंद कर सब्सक्राइब आपका फॉर्ट का तलर चेंज करने के लिए इस टैब में ख्लिक कीजिए तो यह आपका लोगो बनके तयार है यहाँ पर आप अपना अभी मोडिफिकेशन कर सकते हैं कि ना अभी इसको अगर आपको डाउनलोड करना है उसके लिए आप उपर में टॉप में देखेंगे शेवन डाउनलेंड का बटन है आप वहाँ पर क्लिक किजिए तो यह खुलके आएगा पिर यहाँ पर आप अपना इमेल आइडी दीजिए जैसे इंपूर्ट देते इमेल आइडी फिर इसको सेव एंड कंटिन्यू करेंगे जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू करेंगे तो यह आपका मेल आइडी पर चला जाए तो यह आपका बढके लोको आपका मेल आइडी पर सिंट कर दिया गया है है तो आप अपना अभी यहाँ पर आपका लिंक कर लिखहा रहा है पहले आपमेने मेल चेक करेंगे मैल में आपको लोगों हर एक format में JPG format EPS, PNG, SPG format में आपको send किया गया है तो आप PNG format यूज़ कर सकते हैं कहीं पर आपको लोगों का transparent रखना है जाएंगे तो for that आप PNG format यूज़ कर सकते हैं ये एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच format आपको लोगों आपके mail ID में मिल जाएंगे इसके बाद अगर आपको future में आपका logo में कुछ modification करना है इसके लिए आप ये link आपका mail में भी दिया गया है इसको आप save करके रखेंगे इस link के तुरू आप वहाँ पर जाके अपना logo में modification कर सकते हैं आपको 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 नहीं में वाट आपको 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 है आपकोओ आपको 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 में धूत किक्या अच कंच करने February